Hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, आज मैं आपको एक्सप्लेन करने वाली हूँ class 12 Gujarat board hindi का पोएम नंबर 19 कैलेंडर। मैं आपको फुल एंड डिटेल explanation देने वाली हूँ, तो चलिए शुरू करते हैं। ये जो कविता है कैलेंडर, इसे लिखा है सूरज बड़जात्या ने। तो कवि के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। इनका जन्म हुआ है 1974 में और इनका जन्म हुआ कहाँ है, तो इनका जन्म हुआ है दिल्ली के पास सीलमपुर नामक एक जगह पर। इन्होंने 12वीं तक की शिक्षा तो नांगलोई में पाई है और उच्च शिक्षा दिल्ली विश्वविद्यालय से इन्होंने ली है। अभी ये क्या काम करते हैं, तो अभी ये दयाल बाग एजुकेशनल इंस्टीट्यूट में सहायक है और प्राध्यापक भी हैं। उन्नीस सौ संतानवे से ही ये कविता लिखते आ रहे हैं। फिर देखिए यहाँ पर इनकी मुख्य कविताओं का नाम दिया है, कहानियों का नाम दिया है, पत्रिकाओं का भी नाम दिया है, उसे आप पढ़ लीजिएगा। अब ये जो कविता है कैलेंडर, उसमें क्या है, तो देखिए इस कविता में कवि ने अपनी दिनचर्या हमको बताई है कि वो अपने जीवन में रोज़ क्या करते हैं, वो हमको इन्होंने बताया है इस कविता के माध्यम से। घर और दफ्तर में कैलेंडर टंगा है, उसे देखकर मुझे रोज़ की दिनचर्या याद आती है। रोज़ घर से निकलकर ऑफिस जाता हूँ और ऑफिस से घर। दिन महीना बदलता जाता है और बदलता जाता है कैलेंडर का पन्ना। मैं भी कैलेंडर के पन्ने की तरह रोज़ बदलता हूँ, पर कुछ भी नया नहीं, उसी पुराने एहसास के साथ। रोज़ दिन छिपने पर सुबह की आस में इंतज़ार करता हूँ। तो कवि कहते हैं कि इनके घर में और इनके दफ्तर में कैलेंडर टंगा हुआ है। अब जब ये कैलेंडर को देखते हैं ना, जब ये कैलेंडर को देखते हैं, जब इनकी नज़र कैलेंडर पर पड़ती है तो इनको क्या याद आती है, इनको अपनी दिनचर्या याद आती है, यानी कि इन्हें अपनी रूटीन लाइफ याद आती है। अब ये अपनी दिनचर्या में क्या काम करते हैं, तो ये रोज़ सुबह घर से निकलते हैं और ऑफिस जाते हैं, फिर ये ऑफिस से वापस घर पर आ जाते हैं। दिन बदल रहा है, महीना बदल रहा है, कैलेंडर का पन्ना भी बदल रहा है और साथ में ये भी बदल रहे हैं, लेकिन इनके जीवन में कुछ भी नया नहीं हो रहा है। वही रोज़ घिसी पिटी एक ही चीज़ होते जा रही है। जब सुबह होती है तो ये सोचते हैं कब शाम होगी, और जब शाम होती है तो ये सोचते हैं कब सुबह होगी। तो सुबह से शाम और शाम से सुबह, कुछ भी नया नहीं हो रहा है इनके जीवन में।
फिर ये क्या बोलते हैं, पर क्या करूँ सूर्योदय के साथ फिर वही काम और फिर से इंतज़ार तुम्हारा, यह जानते हुए कि सुबह की रोशनी की तरह तुम कभी भी नहीं आओगे सूखे बरगद को हरितिमा देने। तो कवि कहते हैं कि भले ही सुबह से शाम हो रहा है या शाम से सुबह हो रहा है, लेकिन मैं तो अपने जीवन में तुम्हारा इंतज़ार कर रहा हूँ। अब कवि किसका इंतज़ार कर रहे हैं? तो कवि इंतज़ार कर रहे हैं नएपन का। वो सोचते हैं कि मेरे जीवन में कुछ नया हो जाए। ये अपने आप को सूखा बरगद कह रहे हैं। ये सोच रहे हैं कि अगर कुछ नया मेरी ज़िंदगी में आएगा तभी मैं हरा भरा हो पाऊँगा, नहीं तो मैं यूं ही सूखा पड़ा रहूँगा। Thank you so much for watching. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करें। चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो यहाँ पर आइए, सब्सक्राइब कीजिए और ये दो वीडियोस देखना ना भूलें। मैं मिलूंगी आपसे एक अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा एंड आउचो।